शारो खान को मिल गया नया प्रोजेक्ट कॉमिक एक्शन थ्रिलर में आएंगे नजर पिछले कुछ समय से बलिवुड के बाद शारो खान की फिल्में बॉक्स ओफिस पर कोई खास कमाल नहीं कर पा रही है साल 2018 हमें आई उनकी फिल्म जीरो भी बॉक्स ओफिस पर कोई कमाल नहीं दिखा सकी इसके बाद से किंग खान की फिल्हाल कोई भी फिल्म रिलीज नहीं हुई है और ना ही वे किसी फिल्म की शूटिंग कर रहे है मगर शाहरोक के प्रशंसेओं को हमेशा ही इस बात का इंतरदार रहता है कि उनके फेवरेट स्टार का अपकमिंग प्रोजेक क्या है ताजार रिपोर्ट्स की मानें तो शाहरोक एक बड़े बजट में बन रही कॉमिक एक्शन थ्रिलर फिल्म में नजर आएंगे मुंबई मेरहर की रिपोर्ट्स की मानें तो शाहरोक खान ने एक स्टाइलिश एक्शन फिल्म साइन की है जिसकी शूटिंग साल 2020 में की जाएगी अभी तक शाहरोक ने इस तरह की फिल्में नहीं की है फिल्म की shooting शाहरोख Khan के ही prediction house के तहत की जाएगी और इसकी shooting भारत और भारत के बाहर की जाएगी फिल्म के action see queens के लिए विदेश से किसी stuntman को क्रू में शामिल किया जा सकता है फिल्म की script final की जा रही है जिसके बाद इसकी shooting location final की जाएगी फिल्म में किसी बड़ी एक ट्रेस को कास्ट करने की बात चल रही है 54 जन्म देन पर शाहरोक ने कही थी ये बात बता दें कि अपने 54 जन्म देन पर शाहरोक ने इस बात की गोशना की थी कि वे किसी बड़े प्रोजेक्ट का हिस्सा हो सकते हैं अब रिपोर्ट से तो यही लग रहा है कि शाहरोख इस फिल्म में काम करते नजर आएंगे। ऐसा मानद जा रहा है कि ये फिल्म साल 2021 में रिलीज होगी। इस फिल्म के अलावा साल 2020 में भी शाहरोख की एक फिल्म के रिलीज होने की संभावना है।